जब सेक्स की बात आती है तो अधिकांश लोग जो सोचते हैं उसके विफ्रीत महिलाई अपनी इचाओ को बहुत स्पश रूप से व्यक्त कर सकती हैं और रियालिटी में महिलाओं में जादतर समय पुर्शों की तुल्ला में अधिक सेक्स ट्राइप मानी जाती है और यह है भी और वक्सर अपने साथी के साथ करने वाली सबी गंदी चीज़ों के बारे में विजुलाइजिशन कर सकती है यह बहुत बड़ा सच्छा और वो अपनी योन इच्छा और कल्पनाओं के बारे में सोचना पंद नहीं कर सकती है इसलिए यह यह पता लगाने में संखर्श कर रहे हैं कि आपकी फीमेल पार्टनर हाली में क्या कल्पना कर रही है तो यह कुछ सामाने से योन कल्पनाओं हैं जुनके बारे में महिलाएं अक्सर सोचती हैं तो चलिया जिस वीडियो में जानते हैं तो वीडियो को इन तक जरूर देखेगा हेलो एव्रिवर्न मैं हूँ आपके साथ आपकी गुड़ लाइफ काउंसलर उच्वला और आप थेख रहे हैं आने के लिए चाबुक और जंजीर जैसी चीज़ें भी शामिल कर सकते हैं कुछ महिलाएं बीडियेसम के बारे में सोचना भी पसंद करती हैं यानि उसमें मरदान के और या फिर परिप्रिडन के साथ जो बंधन का खेल होता है कभी-कभी विनम्र होने के साथ-साथ महिलाओं के विचार उससे थोड़ा ज्यादा हाई हो जाते हैं महिलाओं के बहुत ही ज्यादा तेजित भी करता है पुरुष आपकी प्रेमिका को यह बिल्कुल आपको पसंद नियाएगा कि वह ऐसी डेट प्लान करें लेकिन वैसी व्यवस्ता कर सकते हैं आप उनके साथ ऐसे बाहर सेक्स कर सकते हैं ट्रॉइस के साथ प्रियोब करने का विचार भी अद्भूत अनुभव हो सकता है जिस सब्सक्राइब करने किन फार्ट करना पर महिला विशेश रूप से एक साथ कई लोगों के साथ सेक्स के बारे में कल्पना करना पसंद करती हैं कुछ प्रैक्टिकल भी हो सकता है कुछ इंज्जॉयमेंट के हिस्से की रूप में इसे कर सकते हैं आप फिर त्रीजम या पिर कुछ कामों कलपना ऐसी हो सकते हैं जिसके बारे में महिलाएं अक्सर सोच्टी हैं फवर्थ है टेबल सेक्स यह कैसा आश्चरे के रूप में हो सकता है लेकिन महिलाएं इस वर्चिद सेक्स के बारे में बहुत कुछ सोच सकती है वो उन सभी चीज़ों के बारे में सोचती है जो उन्हें बेडरूम में नहीं करने चाहिए और यह उन्हें उतिज़त करता है लेकिन उस चीज़ के बारे में वो बहुत जादा सोचते हैं जो नहीं कर सकते हैं इसकी तुलना में वो क्या कर सकते हैं इसलिए आप किसी ऐसे प्रेंटेसी के बारे में जानते हैं जो अकसर आप भी विज्वलाइज करते हैं तो आप हमार साथ शेयर कर सकते हैं फिलाल इस वीडियो में इतना ही आपको वीडियो के अचा लगा बताना बिलकुल मत भूलेगा